शीर्षक: तारों की खोज में एलेक्स की कहानी। एक बार की बात है, स्टारडेल नामक एक छोटे से शहर में एलेक्स नाम का एक युवा सपने देखने वाला रहता था। हर रात वह सितारों की कामना करते हुए चमकते रात के आकाश को आश्चर्य से देखता था। एलेक्स का मानना था कि टूटते तारे को पकड़ने से उसे एक विशेष इच्छा मिलेगी और उसके सारे सपने सच हो जाएंगे। एक दिन स्टारडेल के बुद्धिमान बुजुर्ग ने शहरवासियों के साथ एक पौराणिक कथा को साझा किया। उन्होंने उस दुर्लभ और जादुई घटना के बारे में बात की जिसे स्टारफॉल स्पेक्ट्रम के नाम से जाना जाता है, जो हर सौ साल में एक बार घटित होती है। इस असाधारण घटना के दौरान टूटते तारे रात के आकाश की शोभा बढ़ाते थे और जो कोई भी टूटते हुए तारे को पकड़ता था, उसकी हार्दिक इच्छा पूरी हो जाती थी। कहावत से प्रेरित होकर एलेक्स एक गिरते हुए तारे को पकड़ने की खोज में निकल पड़ा। उसने अपने बैकपैक को आवश्यकता के अनुसार पैक किया। उसमें एक नक्शा भी शामिल था, जिसके बारे में उसका मानना था कि यह उसे स्टारफॉल स्पेक्ट्रम के स्थान तक ले जाएगा। जैसे ही एलेक्स ने अज्ञात की ओर कदम बढ़ाया, उसका सामना सभी आकृतियों और आकारों के खगोलीय प्राणियों के साथ हुआ, जिनमें से प्रत्येक एक गुप्त मानचित्र के टुकड़े की रक्षा कर रहा था। उन्होंने उसके साथ मूल्यवान जीवन के सा, सारे सबक साझा किए, उसे दृढ़ता, करुणा और स्वयं पर विश्वास करने की शक्ति के बारे में सिखाया। अपनी पूरी यात्रा के दौरान एलेक्स को विभिन्न चुनौतियों का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी। साहस और दृढ़ संकल्प के साथ प्रत्येक बाधा को विजय प्राप्त की। हर कदम के साथ मजबूत और बुद्धिमान होता गया। अंततः कई दिनों की अथक खोज के बाद एलेक्स रहस्यमय घटना स्टारफॉल स्पेक्ट्रम पर पहुंच गया। रात का आकाश टूटते तारों से चकाचौंध हो गया, जिससे एक मनमोहक दृश्य बन गया। अपने दिल में उत्साह के साथ एलेक्स ने अपना हाथ बढ़ाया और एक चमकते हुए गिरते तारे को पकड़ लिया। उस जादुई क्षण में एलेक्स ने अपनी आंखें बंद कर ली और अपनी हार्दिक इच्छा को प्रकट किया। लेकिन जैसे ही उसने ऐसा किया, उसे एहसास हुआ कि असली जादू तारों में नहीं, बल्कि सपनों की शक्ति और उसे पूरा करने के दृढ़ संकल्प में होता है। जैसे ही एलेक्स स्टारडेल लौटा, उसने पाया कि उसकी इच्छा पहले से ही पूरी हो चुकी है। सभी लोग उसका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और उसके प्रति चिंतित थे। उसने इस पूरी यात्रा में पाया कि उसका आत्मविश्वास पहले से अधिक हो गया था। आज उसने आत्मविश्वास का सही अर्थ खोज लिया था। कहानी का सार ये है कि सपने तब सच होते हैं जब आपके पास दृढ़ संकल्प और अपनी क्षमताओं पर विश्वास के साथ उन्हें हासिल करने का साहस होता है। एलेक्स की तरह हम सभी के पास अपने सपनों को पूरा करने का हौसला और उसको आकार देने की शक्ति है। इसलिए सपने देखना कभी बंद ना करें और हमेशा खुद पर विश्वास रखें, क्योंकि असली जादू आपके भीतर है।
ऐसी और भी मनोरंजक और रोचक कहानियों के लिए हमें लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें Fairy_Tales01 पर। फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें। बाय।